आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। आपके लिए लेके आए हैं Amazon ने क्या प्रेजेंट किया है सुप्रीम कोर्ट में। शुरुआत हो गई है सुनवाई की, यहां पर आज गिरावट आई है। We have hold the cash, अभी हमने अपनी पोजीशन एज इज रखी हुई है और अभी कोई एडिशनल क्वांटम नहीं खरीदा है। यहां पर सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई चल रही है, उसका विश्लेषण करेंगे और साथ साथ में आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताएंगे आपको क्या करना चाहिए। देखिए, Amazon अपना केस को डिफेंड कर रहा है और कह रहा है कि एसएआईसी का जो रिजल्ट है वो यहां पर इसको मानना चाहिए, but Future Retail part of the deal, ये है मिलियन डॉलर क्वेश्चन और यही हरीश साल्वे जी आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट में डिफेंड करेंगे अपने केस को। आज यहां पर गोपाल सुब्रमण्यम जी का दिन था, उन्होंने काउंसिल को रिप्रेजेंट किया Amazon की तरफ से और उन्होंने कहा है कि ये आगे चलकर जो यहां पर सिंगापुर इंटरनेशनल का इमरजेंसी आर्बिट्रेशन अवार्ड आया है वो वैलिड है और यहां पर capable of being enforced under India law. देखिए, ये एक राइट स्टेटमेंट है कि इमरजेंसी अवार्ड आता है तो ये वैलिड होगा कि नहीं होगा, that is dependent on case by case basis और इंडिया का लॉ उसको यहां पर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सुनवाई करके तब इंप्लीमेंट करता है। जब भी आप देखेंगे मल्टी ब्रांड रिटेल में एफडीआई अप्रूव्ड नहीं है, इसलिए ये यहां से थोड़ा सा चैलेंज रहेगा आगे चलकर कि इसको लॉन्ग टर्म के लिए यहां पर वैलिड नहीं होगा। तो this is our point of view. अभी वो अपना आर्ग्यूमेंट रख रहे हैं, उनकी सारी डिटेल आपको बताएंगे। उन्होंने कहा है तीन मुख्य मुद्दे जो उन्होंने बताए हैं कि यहां पर Future Retail डिक्लेयर कर रहा है emergency, emergency arbitrator order as nullity, और यहां पर Amazon कह रहा है कि जो फ्यूचर कूपन में उन्होंने निवेश किया था वो इसी हिस्से से किया, इसी इरादे से किया था कि asset would continue to rest with Future Retail. उन्होंने इसको देखा था कि ये दूसरे कंपटीशन को ना मिल पाए, तो उनका इंटेंशन वो बता रहे हैं, but is that in the documents, वो एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन है, इसीलिए Future Retail इस डील का हिस्सा नहीं है। Amazon has not consented for transfer of retail asset, वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहे हैं कि यहां पर हमने उनके साथ कोई भी एग्रीमेंट नहीं किया है कि रिटेल एसेट को बेच सकते हैं। Please consult financial adviser. अब ये आज इतनी तगड़ी गिरावट क्यों आई है? देखिए, जब भी कोर्ट की सुनवाई होती है उसमें दो पक्षा सुनवाई होती है, आपको ये बात समझनी है। आज सिर्फ Amazon का केस सुना गया है तो इसलिए यहां पर वो अपना प्रस्तुतिकरण कर रहे हैं, जिसके चलते हुए स्टॉक ने थोड़ा सा एक नेगेटिव रिएक्शन दिया है और इनफैक्ट टेक्निकली एक लेवल को ब्रेक डाउन कर दिया है जो हम आपको बता रहे थे। देखिए, आज का अगर भाव देखें तो 62 का लेवल हमारा एक की लेवल था, हमारे चार्ट पे लगा हुआ है ये। आज बंद होते होते ये 61 पर जाकर गिरा है। सारे फ्यूचर ग्रुप के स्टॉक नीचे गिरे हैं और इनफैक्ट एफएमएनएल तो करीब 4% के आसपास ही गिर चुका है। ये लेवल हमने बोला था कि 62 का लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर ये टूटता है तो 56 का लेवल आगे रहेगा। तो यहां पर लग रहा है कि कुछ तरह से कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेशन रहेगा जब तक ये एसआईएसी का केस कंप्लीट नहीं हो जाता है। यहां पर बुलिंजर बैंडविड्थ सिर्फ 9 है और यहां पर देखेंगे तो बैंड बहुत कम हो गया है, साथ ही साथ में बैंड का झुकाव थोड़ा नीचे को हो रहा है।
अगर कल ये बाउंस बैक कर कर फिर से चौसठ के आसपास आने की कोशिश नहीं करता है इस हफ्ते में, तो यहां पर हो सकता है प्रेशर थोड़ा सा नीचे की तरफ को। This is a technical point of view. Alligator indicator के तीनों लेवल एक ही दिन में तोड़ दिए हैं, ये भी थोड़ा सा एक नेगेटिव है टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से। सुपर ट्रेंड का सपोर्ट 58 रुपीस के आसपास है, आरएसआई लेवल 45 है, तो यहां पर अभी भी इसको होल्ड करने की डिसीजन है। हमारे हिसाब से जो डिस्कशन हुआ है दैट इज फेयर, एक्सपेक्टेड था। गोपाल सुब्रमण्यम जी एक सीनियर वकील हैं, उन्होंने जो प्रेजेंट किया है वो अच्छा है। यहां पर अब ये दो जजेस हैं इसमें, आर एफ नरीमन जी और बी आर गवाई जी, तो दोनों ने सारा सुनवाई की है। और यहां पर अभी पहली बार Amazon, क्योंकि Amazon ने केस डाला है, तो Amazon को सुनवाई करने की पहले प्रस्तुतिकरण दी गई है। और उनका सिंपल बात है कि वो चाहते हैं यहां पर ये केस यहां पर इसके रेफरेंस में ना लिस्ट हो। हमारा view only after August the Supreme Court can take the decision, जब तक एसआईएसी का स्टे ना आ जाए। और अगर वेकेशन अप्रूव हो जाती है Supreme Singapore International Arbitration Court से, तो ये डील होके रहेगी, बहुत जल्द स्टॉक ऊपर चलना शुरू करेगा जैसे ही ये स्टे का अप्रूवल आ जाता है। वैल्यूएशन की दृष्टि से ये फेयर वैल्यू रेंज में है, आप चाहें तो इसको खरीद सकते हैं। हमारा व्यू बहुत बुलिश है और हमारा टारगेट काफी ऊंचा है इस स्टॉक का। ये अपने रीसेंट 52 वीक हाई को तोड़कर आगे जाने की सक्षमता रखता है। प्राइस के टेक्निकल व्यू से देखा गया है कि ये अच्छा स्टॉक रहेगा ऊपर चलने के लिए, अभी थोड़ा सा नीचे को करेक्टिव मोड है। अगर आप देखें चार हफ्ते में 1.36 लाख प्रॉफिट, आप चाहें तो हमारे साथ फ्री सर्विस यूज कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय।